हेलो फ्रेंड्स, मैं सुजीत कुमार और आपका फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel S Kumar gardening में। देखिए, ये मेरा दो साल पुराना mango plant है और आज इसी पे हम साइड grafting करेंगे और इसकी जानकारी आपके साथ साझा करेंगे कि किस तरह आप पुराने प्लांट्स पे दो से तीन साल पुराने पौधे पर भी grafting कर सकते हैं। तो देखिए, इसी पे आज हम grafting करेंगे। तो जहाँ पे हमें इसे ग्राफ्ट करना है वहाँ की लीव्स हमने रिमूव कर दी हैं। देखिए, यहाँ पे हम एक लॉन्ग कट लगाते हुए साइड grafting इस पे करेंगे। तो देखिए, इसके लिए मैंने साइन सेलेक्ट की है अपनी मनपसंद वैरायटी और इसी पे अब हम इस साइन को ज्वाइंट करेंगे। साइन हमेशा, जैसा कि मैं बार-बार आपको वीडियो में सजेस्ट करता हूँ कि छः से आठ महीने पुरानी होनी चाहिए। नई साइन का प्रयोग करेंगे तो हो सकता है आपकी grafting फेल हो जाए। तो देखिए, जहाँ पे हमें ग्राफ्ट करना है उसको अंदाजे से हम इसे कट करेंगे और फिर इसके बाद इस सेलेक्टेड साइन को हम इसके ऊपर ग्राफ्ट करेंगे। इसके लिए जो हम कट लगाएंगे वो थोड़ा लंबा लगाएंगे क्योंकि यह एक मैच्योर प्लांट है और हमारी साइन भी इसमें हम जो सेलेक्ट करके लाए हैं उसमें थोड़ा बड़ी साइज़ की साइन आज हम ज्वाइंट करने जा रहे हैं। तो किस तरह आप इसे ज्वाइंट करेंगे इसका तरीका आप लोगों को मैं बता रहा हूँ, वीडियो में बने रहें। और वीडियो हमेशा, जैसे कि मेरे कुछ व्यूवर्स कमेंट करते हैं कि उनके द्वारा की गई grafting फेल हो गई, तो फेल होने का एक प्रमुख कारण होता है कि जब आप पहली बार कोई भी कार्य करते हैं तो ज़रूरी नहीं कि वो पूरी तरह से हंड्रेड परसेंट सक्सेस हो, मगर बार-बार लगातार जब आप उसे करते ही रहते हैं तो आपका हाथ grafting में बैठ जाता है और फिर आप एक परफेक्ट grafting कर पाते हैं। तो देखिए, हमने साइन अपनी काट ली है। अब हम इस पर एक लॉन्ग चीरा लगाएंगे। देखिए किस तरह लगाना है। तो इसे आप ब्लेड या grafting नाइफ किसी की मदद से कर सकते हैं। देखिए, तो गहरा कट आपको लगाना है क्योंकि यह एक मैच्योर प्लांट है। और ऊपर से एक लंबा कट लगाते हुए इसे जहाँ पे नीचे कट हमने लगाया था वहाँ तक लाके और मिलाएंगे। देखिए, यह कट लगभग तीन, तीन से साढ़े तीन इंच, तीन इंच के समथिंग लंबाई का है और इतना ही लंबा कट हम इस पे भी लगाएंगे। और कट जो भी आप लगाते हैं grafting के लिए वो हमेशा शार्प लगना चाहिए, क्योंकि यदि उबड़ खाबड़ और प्लेन कट नहीं लगेगा तो आपकी grafting फेल हो जाएगी। देखिए, दूसरा कट एक छोटा सा इधर इस साइड भी लगाते हैं।
और नीचे का जो थोड़ा सा उबड़ खाबड़ हिस्सा है उसे हम कट किए दे रहे हैं, क्योंकि ये बैठने में थोड़ा दिक्कत करेगा। और वीडियो हमेशा पूरा देखा करें, तभी आप परफेक्ट grafting कर पाएंगे अपने मनचाहे फलदार पौधों पर। देखिए दोनों साइड हमने इसे छील लिया है और अब हम इसे अपने रूट स्टॉक साइन जो भी है उस पर बिठाएंगे। थोड़ा सा गहराई इसकी बढ़ा लेते हैं क्योंकि ये फिट नहीं हो रहा। देखिए इसकी गहराई बढ़ा ली है, अब ये परफेक्ट फिट हो रहा देखिए। और आपको ये ध्यान देना है कि इसकी छाल से छाल नीचे की भी और दोनों साइड की छाल जो है चमड़ी उसकी मिलानी है, तभी आपकी grafting सक्सेस होगी और इसका जॉइंट एक परफेक्ट जॉइंट बनेगा। देखिए ये नीचे से भी बढ़िया मिल रहा है और दोनों साइड से भी बढ़िया मिल रहा है। तो साइन हमेशा रूट स्टॉक के साइज़ का ही सेलेक्ट करें आप, थोड़ा बहुत कम ज़्यादा चल सकता है मगर बहुत अंतर नहीं होना चाहिए। अब हम इसे grafting टेप या पॉलीथीन स्ट्रिप की मदद से बिल्कुल टाइट बांधेंगे क्योंकि बारिश का मौसम चल रहा है और इस पे पानी बिल्कुल नहीं जाना चाहिए। यदि पानी और हवा इसके अंदर चला गया तो आपकी grafting फेल हो जाएगी। इस चीज़ का आपको ध्यान देना है। तो देखिए इस तरह खींच खींच के बिल्कुल टाइट आपको बांधना है ताकि ये आपस में बिल्कुल अच्छी तरह चिपक जाए। पॉलीथीन थोड़ा सा कम पड़ रही, दूसरी एक पॉलीथीन ले लेते हैं। तो इसे चारों तरफ से घुमा घुमा के और ऊपरी हिस्सा जहाँ पे रूट स्टॉक और साइन का लास्ट छोर है वहाँ भी घुमा के इसके चारों तरफ से इसे हम रैप करेंगे ताकि इस पे पानी वगैरह बिल्कुल ना जाए। देखिए इस तरह। तो आपको इसे चारों तरफ से घुमा के बिल्कुल टाइट बांधना है और कोई भी स्थान ऐसा नहीं छोड़ना है जिससे आपकी grafting पोर्शन के अंदर पानी चला जाए।
देखिए तो हमने इसे परफेक्ट बिल्कुल टाइट बाँध दिया है। अब इसके ऊपर फिर एक पॉलीथीन हम ढक देंगे इसको ताकि इसके अंदर ह्यूमिडिटी जनरेट हो। तो देखिए इस तरह हमने इसे बाँध दिया है। अब आपको एक ट्रांसपेरेंट पॉलीथीन लेके और इसको ऊपर से ढक देना है और grafting की प्रोसेस लगभग पूरी हो गई है। और आशा करता हूँ दो साल के पुराने mango plant पर grafting का यह वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो लाइक करिए, कमेंट करिए, अपने gardning लविंग दोस्तों के साथ शेयर करिए। और यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए, बेल यानी घंटी के बटन को ऑल पे प्रेस करिए ताकि ऐसी ही बागवानी व gardning से रिलेटेड रोचक व जानकारी प्रद वीडियो को नोटिफिकेशन आपको समय-समय पर मिलता रहे। तो अभी तक, अभी के लिए फ़िलहाल इतना ही। वीडियो में बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.